नमस्टकार दोस्तो दोस्तो चैंपकेश बिजनस में आपका स्वागत है चैंपकेश का जो नया वर्जन आया है जो शॉपिंग के साथ बहुत ही असान और बहुत ही अच्छा वर्जन है इस वर्जन में क्या खुबी आप और इसको कैसे यूज कर सकते हूँ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में मैं आपको Champ Cash को किस तरह से आपको Login करना है Sign Up किस तरह से करना है और Challenge तक किस तरह से पहुँचना है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक चीज़ और मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपका Phone गुम हो जाता है और आप दूसरे फोन में अपना फोन चैंपकेश का अकाउंट convert करवाना चाहते तो आप किस तरह से करेंगे देखेंज, पहले यूज़ करते है चैंपकेश में अकाउंट बनाना अगर आप चैंपकेश का अकाउंट बनाना चाहते हैं, तो यहाँ पर दो option दिये गए Sign up with Champ Cash और Sign up with Google अगर आपका Google पर Gmail का अकाउंट बना हुआ है तो आप Sign up with Google भी कर सकते हैं अगर Gmail पर अकाउंट नहीं है तो आप Sign up with Champ Cash की चीज़गा अगर आपका फोन घुम हो गया है और आप अपना फोन दूसरे फोन में ट्रांस्वर करना चाते हैं या आपको लगता है कि मेरी Champ Cash में ID बनी हुई थी और मैं लोग आउट हो चुका हूँ तो आप क्या करेंगे यहाँ पर option दिया हुए Change Device या Login का इस पर आप लोग क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने के बाद इससे अगली ही स्क्रीन पर आपका password और आपका refer ID Champ Cash का मांगा जाएगा जो भी आपका Champ Cash का password है और जो ID आपको लगता है कि आप एक phone से दूसरे phone में shift कराना चाहते हैं वो यहाँ पर as it is जैसे ही आप डालेंगे submit का button प्रेस करेंगे और उससे ही अगली स्क्रीन पर आपकी email ID पर और आपके mobile phone पर एक OTPP पिन आएगा वो दोनों code एक जैसे ही होंगे email से या mobile से वो code उठाइए और आप यहाँ पर enter जैसे ही करेंगे आप login हो जाएगे अब देखते हैं कि Champ Cash में नए account किस तरह से बनाना है देखे अगर आप sign up with google करते हैं तो mobile verification नहीं होगी आपकी क्योंकि आपकी Gmail से verification हो जाएगी आएए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से जैसे मैंने sign up with google पर click किया मेरा account यहाँ पर आगया इसको आप मैं select करूँगा इससे अगली screen पर मेरी detail, मेरा नाम और मेरी email id अपने आप मेरे सामने आजाएगी देखे detail और मेरी email id अपने आप भर के आगी है इस email id को मैं change नहीं कर पाऊंगा पर इस नाम को मैं change कर सकता हूँ मैं अपना कोई भी एक password चूज कर सकता हूँ minimum 5-6 character का password होना चीए यहाँ पर confirm password दुबारा से वही password डालना है यहाँ पर आपको अपनी country select करनी है देखे अब मैं अपनी details सब fill कर चुका हूँ और यह सारी details fill करने के बाद मैं proceed का button दबाऊंगा proceed का button दबाता ही यहाँ पर enter refer id of sponsor के लिए आपको एक id मांगी जाएगी इस जगा को आपको बहुत ध्यान से आपको पार करना है यहाँ पर आपका जो भी sponsor है जिसने आपको jam cash के बारे में आप लोगों को बताया है उस person से आप contact करेंगे और आप उन से बोलेंगे कि आप अपनी jam cash की refer id बताईए उस person की आपको यहाँ पर refer id डाल के submit करना है देखे अभी हमने google से sign up किया तो यहाँ refer id डालने के बाद हमारे पास mobile का OTP pin नहीं आएगा पर अगर हमने sign up with jam cash किया होता तो वहाँ पर जब भी इस id को submit करेंगे तो हमें refer id के लिए मांगा जाएगा और हमारे mobile पर एक OTP pin आएगा उस OTP pin को हमें jam cash में डालना होगा तभी हम register कर पाएंगे पर जैसे कि अभी हमने google से sign up किया है तो हमें कोई OTP pin नहीं आएगा आएगे अब देखते हैं कि आगे क्या करना है देखे दोस्तों मैंने sponsor id डाल के submit कर दिया है और उसके बाद अब मेरा challenge शुरू हो जाएगा challenge के बारे में मैं आपको दूसरे वीडियो में बताऊंगा कि challenge आपको किस तरह से complete करना है धन्यवाद दोस्तों